नमस्कार दोस्तों, 22 मई 2022 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। चूँकि आज संडे है तो आज एडिटोरियल डिस्कशन नहीं आएगा, ठीक है। कुछ एक दो एनसीईआरटीज की वीडियोस और करंट की वीडियोस मैं आपके लिए अपलोड करूँगा। देखते हैं कौन कौन सी न्यूज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पहली न्यूज है centre slashes fuel taxes sets 200 rupees subsidy on LPG cylinders. तो रिसेंटली ही जो बढ़ता हुआ इन्फ्लेशन है, जो कि ऑलमोस्ट 8% को टच कर रहा है मई अप्रैल में, तो इसको टैकल करने के लिए केंद्र की सरकार ने कुछ डिसीजंस लिए। क्या डिसीजंस लिए इसको देखेंगे। फिर इंडिया के अंदर ब्लड प्रेशर के ट्रीटमेंट को लेके क्या-क्या किया जा रहा है, इसके बारे में यहाँ पे कुछ पॉइंट्स बताए गए हैं। एक हाइपरटेंशन इनिशिएटिव जो इंडिया के अंदर चलाया गया है, इसके बारे में बात करेंगे। All India consumer price index for agriculture and rural labours, इसके रिस्पेक्ट में कुछ डाटा है, इसको देखेंगे। Labour Party इलेक्शन जीत गई ऑस्ट्रेलिया के अंदर, इसको देखेंगे। आसाम में जो फ्लड्स आए हैं, इस पर्टिकुलर न्यूज को देखेंगे। तो इतनी न्यूज हम लोग यहाँ पर आज के डिस्कस करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। Telegram Group में आपको इस लेक्चर की पीडीएफ तो मिल ही जाएगी, साथ साथ इस लेक्चर का लिंक भी आपको Telegram Group में मिल जाएगा। सुपर thanks का ऑप्शन दबा के दोस्तों और ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करिए अगर आप हेल्प कर सकते हैं तो। चलिए वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, पैराडॉक्स। पैराडॉक्स मतलब एक प्रकार का कंट्रास्ट हो गया। जैसे फॉर एग्जांपल अगर सेंटेंस में एग्जांपल देखें, एग्जांपल समझते हैं। The idea of being cruel to be kind is a paradox because cruelty is not normally associated with kindness. तो आप क्रूअल हो रहे हो और क्रूअल होना मतलब गलत बताया जा रहा है, मतलब आप किसी के प्रति एक अच्छे भाव से नहीं सोच पा रहे हो, लेकिन एक्चुअली में आप उसके ऊपर काइंडनेस कर रहे हो। जैसे आपने एक चीज सुनी होगी यूथेनेशिया। तो यूथेनेशिया में क्या है कि एक इंसान जो बीमार है उसको मार देना। अब एक जिंदा इंसान को मार देना ये क्रूएलिटी की कैटेगरी में आएगा, लेकिन आप उसको मार के उसके दर्द से उसे राहत दिला रहे हो, ये काइंडनेस की कैटेगरी में हो जाएगा। मतलब ऐसा कुछ करना जो करने में क्रूअल लगे बट एक्चुअली में वो काइंड हो, इसको आप बोलते हो पैराडॉक्स। ठीक है, ये मैंने एक जस्ट एग्जाम्पल बताया है, इसको आप बाकी सिचुएशंस के साथ भी जोड़ सकते हो। जैसे यहाँ पे देखिए सब मीनिंग क्या लिखा हुआ है, one such a person, situation और action having seemingly contradictory qualities और फेस। देखने में कुछ और लग रहा है बट एक्चुअली में वो कुछ और है, ठीक है ना। ये ओवरऑल पैराडॉक्स का मतलब है। पहली news, centre slashes fuel taxes sets 200 rupees subsidy on LPG cylinder. तो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने रन अवे इन्फ्लेशन, ये जो खतरनाक इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, इसको रोकने के लिए यहाँ पे कुछ स्टेप्स लिए। अप्रैल में inflation, retail inflation, consumer price inflation पहुँच गया है 7.8% पे, और अगर आप होलसेल प्राइस इंडेक्शन देखेंगे तो वो पहुँच गया 15.1% पे। तो इन्फ्लेशन जोर मार रहा है। इस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए तो क्या क्या स्टेप्स लिए गए यहाँ पे सरकार के द्वारा? पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर कुछ ड्यूटी कट्स किए गए। कितना? तो पेट्रोल के ऊपर सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी काटी गई है आठ रुपए प्रति लीटर और डीजल के ऊपर काटी गई है छह रुपए प्रति लीटर। तो इससे होगा ये कि मार्केट में जो पेट्रोल बिक रहा है तो साढ़े नौ रुपए प्रति लीटर पेट्रोल के दाम कम होने वाले हैं और सात रुपए प्रति लीटर डीजल के दाम कम होने वाले हैं। ठीक है भाई? तो ये एक अच्छी खबर है, कुछ ना कुछ तो पेट्रोल डीजल के दाम कम होंगे। प्लस एलपीजी सिलेंडर्स के ऊपर दो सौ रुपया सब्सिडी दी जाएगी। जो पीएम उज्ज्वला स्कीम है उसके अंदर जिन लोगों को भी एलपीजी सिलेंडर्स वगैरह मिले हैं, अब सिलेंडर के दाम दो सौ रुपए प्रति सिलेंडर कम हो जाएँगे। प्लस कुछ प्लास्टिक और स्टील प्रोडक्ट्स के ऊपर जो इंपोर्ट ड्यूटी है, जिसको आप बेसिक कस्टम ड्यूटी बोलते हो, वो कम हो जाएगी। तो ये जो प्लास्टिक और स्टील प्रोडक्ट्स हैं जिनके दाम इंडिया के मार्केट में बढ़ रहे थे, तो ये बाहर से हम थोड़ा सस्ते में मंगा सकते हैं। प्लस इंडिया के जो एक्सपोर्टर्स स्टील प्रोडक्ट्स बाहर एक्सपोर्ट करते हैं उनके ऊपर कुछ एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाई जाएगी ताकि वो अपने प्रोडक्ट्स को इंडिया के अंदर रखें, बाहर ना भेजें। तो ये कुछ स्टेप्स यहाँ पे केंद्र की सरकार के द्वारा लिए गए हैं। ओवरऑल देखा जाए तो इन स्टेप्स का कंबाइंड इफेक्ट ये बताया जा रहा है कि मई 2022 तक कुछ साढ़े छह परसेंट से सात परसेंट तक इन्फ्लेशन आ जाएगा, ऐसा देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है। आएगा नहीं आएगा वो तो आगे आने वाले समय में पता चलेगा। अभी रिसेंटली आरबीआई ने रेपो रेट भी बढ़ाया था, ठीक है ना, cash reserve ratio, statutory liquidity ratio बढ़ाया था ताकि इन्फ्लेशन को कंट्रोल में किया जा सके। तो कुछ ना कुछ सरकार यहाँ पे कर रही है। नवंबर 2021 में भी पांच रुपए प्रति लीटर और दस रुपए प्रति लीटर पेट्रोल और डीजल के दाम कम किए थे सरकार ने, फ्यूल टैक्स कट्स किए थे, जो कि सरकार को भी समझ में आ रहा है कि अब जो इन्फ्लेशन है वो हैंडल नहीं हो रहा, इससे ज्यादा हो रहा है। अगर अब नहीं हैंडल किया तो हम हाइपर इन्फ्लेशन की कैटेगरी में चले जाएंगे। फिर अब ये जो दो सौ रुपया पर गैस सिलेंडर बारह सिलेंडर्स के लिए एक साल में, इससे सरकार को खर्चा आने वाला है 6100 करोड़ रुपए पीएम उज्ज्वला योजना के अंदर। प्लस ये जो टैक्स कट्स किए हैं पेट्रोल के, इससे सरकार को साल का एक लाख करोड़ रुपया कम मिलने वाला है। ये जो एलपीजी सिलेंडर वाला डिसीजन लिया सरकार ने, ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रीजन बीइंग कि सऊदी सीपी, सऊदी का जो एलपीजी इंपोर्ट बेंचमार्क है, इसके दाम 43% बढ़े हैं पिछले सात महीनों में, बट इंडिया के अंदर एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम केवल 11% बढ़े। तो भले ही इंडिया के अंदर एलपीजी गैस सिलेंडर के दाम पिछले सात महीनों में केवल 11% बढ़े हैं, फिर भी सरकार यहाँ पे दो सौ रुपए की सब्सिडी दे रही है ग्राउंड लेवल पे इन्फ्लेशन को ईज डाउन करने के लिए। और प्लास्टिक प्रोडक्ट्स के इंपोर्ट डिपेंडेंस पे चूंकि हम हाई हैं तो उसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी थोड़ी कम की गई है, ताकि वो माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस जो कि प्लास्टिक प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करते हैं वो सस्ते में इन प्रोडक्ट्स को पा सकें। रही बात स्टील प्राइसेस की, तो स्टील प्राइसेस की import duty on some raw materials कम किए गए। देखिए स्टील बहुत सारी चीजों से बनता है, स्टील के अंदर लाइमस्टोन लगता है, सिलिकॉन लगता है, क्रोमियम लगता है, इस प्रकार के बहुत सारे माइक्रो न्यू आप कह लो एलिमेंट्स लगते हैं स्टील के अंदर।
तो स्टील पूरा पूरा देखिए, वैसे तो स्टील के बहुत टाइप्स हैं, carbon steel, alloy steel, mild steel, ठीक है ना, आपका स्टेनलेस स्टील, इनके भी अलग अलग ग्रेड्स हैं। जैसे स्टेनलेस स्टील में जे थ्री ग्रेड हो गया, तीन सौ चार ग्रेड हो गया, तीन सौ सोलह ग्रेड हो गया, अलग अलग प्रकार के ग्रेड्स आते हैं। उसी प्रकार से carbon steel, alloy steel, mild steel, इनमें भी ग्रेड्स होते हैं। अलग अलग ग्रेड के स्टील को बनाने के लिए अलग अलग प्रकार के इनपुट्स लगते हैं। इन इनपुट्स के ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी इंडिया के अंदर कम की जाएगी। तो अब यहाँ पे स्टेप्स तो लिए गए सरकार के सामने साथ, मतलब सरकार की तरफ से, केंद्र की सरकार की तरफ से हमेशा राज्य की सरकारों को ये बोला जाता है कि भाई आप भी पेट्रोल के ऊपर अपने टैक्सेस को कम करिए। अगर पेट्रोल के टैक्सेस की बात की जाए देखिए, तो पेट्रोल और डीजल के ऊपर तीन प्रकार के टैक्स लगते हैं। एक तो बेस प्राइस इंटरनेशनल ऑयल में जो मार्केट का जो दाम होता है पेट्रोल का, क्रूड ऑयल लेके आया गया, उसका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन किया गया, डीजल बनाया गया, पेट्रोल बनाया गया, इसका बेस दाम, उसके ऊपर सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी लगी, उसके ऊपर स्टेट के टैक्सेस लगे, और एक चीज होती है सेस जो केंद्र की सरकार लगाती है। सेस पूरा का पूरा केंद्र की सरकार के पास आता है, स्टेट टैक्स केंद्र की, ये राज्य की सरकार के पास जाते हैं। सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार दोनों के पास जाती है। यहाँ पे जो केंद्र की सरकार ने दाम किए, कम किए हैं, वो बेसिकली सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी कम की है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो ना कि जो आठ रुपए लीटर और छह रुपए लीटर, ये जो कम हुआ, ये सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी कम हुई है। अब यहाँ पे पी चिदम्बरम साहब का ये बोलना है कि हर एक रुपया, समझिए, हर एक रुपया अगर आप सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी कम करते हो तो उस एक रुपया में 59 पैसा जाता है केंद्र की सरकार के पास और 41 पैसा जाता है राज्य की सरकार के पास। मतलब अगर सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी कट किया जा रहा है तो सिर्फ केंद्र की सरकार का पैसा कम नहीं हो रहा है, राज्य की सरकारों का भी पैसा कम हो रहा है। तो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी कट करके पी चिदम्बरम साहब बोल रहे हैं कि केंद्र की सरकार पूरा क्रेडिट नहीं उठा सकती, क्योंकि यहाँ पे राज्य की सरकारों का भी कैसा कम हो रहा है। अगर सच में केंद्र की सरकार को पेट्रोल के दाम कम करने हैं तो आप एक काम करो, अपना सेस कम करो, क्योंकि सेस पूरा केंद्र की सरकार के पास जाता है। ये चिदम्बरम साहब का बोलना है, अपोजिशन का ये बोलना है। फिर दूसरे पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स हैं कि केंद्र की सरकार ने पिछले दो महीनों में दस रुपया प्रति लीटर बढ़ा दिया था और अब पेट्रोल के ऊपर साढ़े नौ रुपया कम कर रहे हैं, डीजल के ऊपर सात रुपया कम कर रहे हैं। तो मतलब ये रॉब को पैसा ज्यादा ले रहे हैं रॉब से और उसको दे कम रहे हैं, मतलब रॉब यहाँ पे एक नॉर्मल कस्टमर के रिस्पेक्ट में कहा जा रहा है। ठीक है भाई, तो ये ओवरऑल अपोजिशन का स्टेटमेंट है यहाँ पे। हाँ, वो अपोजिशन और रूलिंग पार्टी एक दूसरे के ऊपर इल्जाम देखिए लगाते ही रहते हैं। तो ये एक छोटी मोटी न्यूज है, छोटी मोटी न्यूज का मेजर न्यूज है। इन तीन स्टेप से कितना फर्क आएगा ओवरऑल आपकी ड्यूटी पे पेट्रोल की और पेट्रोल के दामों पे, डीजल के दामों पे, ओवरऑल इन्फ्लेशन पे, वो आगे आने वाले एक दो महीनों में पता चलेगा। जी नंबर टू और थ्री गवर्नमेंट पॉलिसीज और इंटरवेंशन में न्यूज कम आएगी, न्यूज काम आएगी। दोस्तों अब तक अगर वीडियो पर लाइक का बटन नहीं दबाया तो दबा देना, रिमाइंड करना जरूरी है।
फिर भैया आसाम में आ गए हैं फ्लड्स। इस समय पे आसाम में हर साल फ्लड्स आते हैं। 25 लोगों की जान गई है नॉर्थ ईस्ट में। फ्लड्स और लैंडस्लाइड्स ने नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में, तीन नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में 25 जानें क्लेम की हैं और ये तीनों मानसून के अफेक्ट्स फ्लड की वजह से हो रहा है। डाटा प्रोवाइड किया गया Assam state disaster management authority के द्वारा कि लेट फ्राइडे को चार लोग, दो बच्चे डूब गए। ठीक है, चार लोग थे इसमें दो बच्चे थे, ये डूब गए। पाँच और लोग मर चुके हैं लैंडस्लाइड्स में जो चौदह मई से अब तक हो रही हैं। उनतीस जो फ्लड अफेक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स हैं आसाम की, उसमें सात दशमलव एक दो लाख लोग अफेक्टेड हैं। चौहत्तर हजार सात सौ पांच, seventy four thousand seven hundred five लोगों को दो सौ चौंतीस रिलीफ कैंप्स में शिफ्ट कर दिया गया। और ये जो प्रॉब्लम है ना, ये आसाम, अरुणाचल प्रदेश और मेघालय, इन तीनों स्टेट्स में आ रही है। बोगी बील थोड़ा सा मतलब आप कह सकते हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए जो ब्रह्मपुत्रा बहती है ना आसाम के अंदर, ये ब्रह्मपुत्रा बह रही है, तो इसका नॉर्दर्न बैंक और इसके साउदर्न बैंक को कनेक्ट करना जरूरी है। कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे बोगी बील है, तो ये बोगी बील ब्रिज को प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी होता है। ये ब्रिज कभी-कभी थोड़ा खतरे में आ जाता है जब हैवी फ्लड्स आते हैं। फ्लड की प्रॉब्लम आसाम में आज की नहीं है, बहुत पहले से, क्योंकि आसाम में बहुत सारी रिजर्व्स हैं और नेचुरल डिजास्टर यहाँ हो ही जाता है। देखो मैं आपको बता दूँ, ब्रह्मपुत्र में पानी बहुत है। अगर आप नॉर्थ ईस्टर्न इलाकों की बात करो तो नॉर्थ ईस्ट इलाकों में, जैसे ये इंडिया है, इधर नॉर्थ ईस्ट है आपका, यहाँ से आसाम की ये ब्रह्मपुत्रा बह रही है। अब क्या है, बहुत डेंसली इलाके से बहती है ये, उसके आसपास जो ह्यूमन हैबिटेशन है, पॉपुलेशन की डेंसिटी बहुत ज्यादा है और रिवर का फ्लो यहाँ पे बहुत ज्यादा, पानी बहुत ज्यादा होता है मानसून के समय पे। तो क्या होता है कि रिवर इरोजन बहुत करती है, इसमें बहुत सारी और रिवरें आके गिरती हैं, बराक रिवर और भी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज है, तो पानी की क्वांटिटी बहुत ज्यादा हो जाती है, उसको हैंडल करना मुश्किल हो जाता है। तो वो पानी ऑब्वियस सी बात है अपने फ्लो के रास्ते से निकल के इधर उधर भागेगा, इधर उधर भागेगा तो क्या आएगा, फ्लड्स आएगा। ठीक है, तो ब्रह्मपुत्र, बराक और आसपास की जो पचास ट्रिब्यूटरीज, उसमें पानी बहुत एक्सेस हो जाता है, फ्लड्स आ जाते हैं और फ्लड पानी अगर अपने इलाके को छोड़ के बाहर निकलेगा तो लोगों को तबाही मचाएगा। अब हम फ्लड अफेक्टेड एरिया की बात करें, एक होता है फ्लड अफेक्टेड एरिया जहाँ फ्लड आए, एक होता है फ्लड प्रोन एरिया जहाँ पे फ्लड्स आ सकते हैं। अब राष्ट्रीय बाढ़ आयोग के हिसाब से अगर आप आसाम के टोटल एरिया की बात करें तो वो है 78.523 लाख हेक्टेयर्स, ये आसाम का टोटल एरिया है। इस 78 लाख हेक्टेयर्स में से 31.05 लाख हेक्टेयर्स जो इलाका है आसाम का, यहाँ बाढ़ आ सकती है, ऐसा बताया जा सकता है। मतलब out of 78 lakh hectares of Assam, 31 lakh hectares is flood prone, मतलब यहाँ पे फ्लड्स आ सकते हैं। मतलब आसाम का अप्रोक्सीमेटली 39.58% इलाका फ्लड प्रोन है, ठीक है ना। और इंडिया का जो टोटल फ्लड प्रोन इलाका है उसका 9.4% आसाम में आता है। मतलब अगर पूरे इंडिया में आप कह लीजिए कि हंड्रेड मीटर्स फ्लड प्रो इलाका है या hundred square kilometres flood prone इलाका है तो उसमें 9.4 स्क्वायर किलोमीटर्स तो आसाम में ही मतलब आसाम फ्लड की प्रॉब्लम से बहुत हद तक ग्रस्त है। अच्छा मैं ये बता दूँ, ये फ्लड प्रोन इलाका है। जितना भी फ्लड प्रोन इलाका है जहाँ फ्लड्स आ सकते हैं, हर साल ज़रूरी नहीं है वहाँ फ्लड आए। तो हर साल अप्रोक्सीमेटली कितने इलाके में फ्लड आते हैं? तो फ्लड प्रोन इलाका आसाम में है 31.05 लाख हेक्टेयर्स, लेकिन एक्चुअली में ऑन एन एवरेज आसाम में हर साल 9.31 लाख हेक्टेयर्स में फ्लड आता है। ये फ्लड अफेक्टेड है। तो हर साल आसाम में 9.31 लाख हेक्टेयर्स इलाका फ्लड अफेक्टेड होता है और फ्लड प्रोन कितना है? 31.05 लाख हेक्टेयर्स। पूरे देश की बात करो तो पूरे देश में परसेंटेज टर्म्स में जो फ्लड प्रोन इलाका है वो 10.2 परसेंट है जहाँ फ्लड्स आ सकते हैं। और आसाम के स्टेट में लगभग 40 परसेंट थर्टी इलाका फ्लड प्रोन है। मतलब आसाम फ्लड्स के रिस्पेक्ट में बहुत ज़्यादा डिसएडवांटेज इस कंडीशन में है। देखा जाए तो आसाम में उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ अंठानवे, दो हज़ार दो, दो हज़ार चार, दो हज़ार बारह में मेजर फ्लड्स आए हैं। हर साल आसाम को फ्लड्स के चलते 200 करोड़ का नुकसान हुआ। पर्टिकुलरली 1998 में आसाम को 500 करोड़ का नुकसान हुआ था, 2004 में 771 करोड़ का नुकसान हुआ था। और ये नुकसान केवल आसाम तक सीमित नहीं है, अरुणाचल प्रदेश और मेघालय को भी यहाँ पे फ्लड वगैरह से इरोजन से नुकसान होता है। अब ये तो बात हो गई फ्लड की। एक चीज होती है इरोजन। इरोजन के चलते यहाँ पे लैंड लॉस होता है, जिसके चलते एग्रीकल्चर और रहने की जगह कम होती है। फिर से बताता हूँ, ये बह रही है आपकी ब्रह्मपुत्रा रिवर। ब्रह्मपुत्रा रिवर में बहुत पानी है, पानी अगर बढ़ जाएगा तो वो क्या करेगा, वो बैंक को इधर उधर पुश करेगा, ठीक है ना। जो पानी है, जो पानी का प्लेन है, अगर ऑब्वियस सी बात है पानी बढ़ेगा तो वो अपने अगल बगल के इलाके में इनग्रेस करेगा। तो ये जो बैंक होता है ना रिवर का, ये इरोड होगा और हो सकता है कि पहले नदी इतनी हो, अब नदी इतनी हो गई हो, ये पूरा का पूरा इलाका नदी में आ गया हो। तो इतना जो इलाका पहले लैंड था वो नदी ने अपने अंदर समा लिया। तो इस इलाके में जो भी एग्रीकल्चर होता था, यहाँ पे जो भी लोग रहते थे, वो लैंड इलाका इफेक्टिवली कम हो गया। बैंक इरोजन पिछले छह डेकेड्स में आसाम में एक मेजर प्रॉब्लम बन के आया है, खासकर रिवर ब्रह्मपुत्रा उसकी ट्रिब्यूटरीज के आसपास। लगभग सात दशमलव चार परसेंट इलाका आसाम का इन बैंक इरोजन के चलते इफेक्ट हो चुका है। आसाम में हर साल 8000 हेक्टेयर्स लैंड इलाका कम हो जाता है रिवर इरोजन के चलते। ब्रह्मपुत्र नदी कुछ हद तक तो अपनी चौड़ाई को 15 किलोमीटर तक बढ़ा चुकी है। तो this basic bank erosion is a major problem in Assam and floods तो एक प्रॉब्लम है ही। जीएस पेपर थ्री डिजास्टर्स में न्यूज आपको काम आएगी। अगली न्यूज है India registered success with T BP treatment, blood pressure treatment. देखिए कार्डियोवैस्कुलर डिजीज एक बड़े मेजर डिजीज है। हार्ट अटैक की प्रॉब्लम होना और ये कहीं ना कहीं हाई ब्लड प्रेशर और हाइपरटेंशन के साथ जुड़ी हुई है। हाइपरटेंशन एक साइलेंट किलर है। हाइपरटेंशन मतलब आपका ब्लड प्रेशर बढ़ गया। अब नॉर्मल जो लोग होते हैं उनको पता नहीं चल पाता है कि उनका ब्लड प्रेशर बढ़ गया, बट बढ़ जाता है, जिसके कोई सिम्टम्स नहीं होते। इंडिया के अंदर लगभग 20 करोड़ लोग हैं, 200 मिलियन लोग जो हाइपरटेंशन से डील कर रहे हैं। इसमें से केवल साढ़े चौदह प्रतिशत लोग ट्रीटमेंट ले रहे हैं, मतलब ब्लड प्रेशर की दवाइयां खा रहे हैं। ब्लड प्रेशर को डायग्नोज करना आसान है, लो कॉस्ट जेनरिक ड्रग्स से इसको ट्रीट भी किया जा सकता है, बशर्ते आप अपने आप को ट्रीट करवाना चाहो। जल्दी पता नहीं चल पाता है कि आपको हाइपरटेंशन हुआ है। इसके लिए इंडिया के अंदर एक इंडिया हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव चलाया गया, मल्टी पार्टनर इनिशिएटिव है। इसमें Indian Council of Medical Research, W H O, Ministry of Health and Family Welfare, state government सब इन्वॉल्व हैं ताकि हाइपरटेंशन को टैकल किया जा सके, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल किया जा सके। इस प्रोजेक्ट को 26 डिस्ट्रिक्ट्स में चलाया गया था 2018 में, 2022 तक ये 100 डिस्ट्रिक्ट्स में चल रहा है। 2 मिलियन पेशेंट से ज्यादा ट्रीट किए जा चुके हैं, 20 लाख पेशेंट से ज्यादा ट्रीट किए जा चुके हैं। इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव ने दिखाया है कि हम ब्लड प्रेशर का ट्रीटमेंट कर सकते हैं और इसको ट्रीटमेंट करने के लिए हमें किसी बड़े हॉस्पिटल की जरूरत नहीं है। प्राइमरी केयर सेंटर्स में भी ट्रीट किया जा सकता है, बस कुछ जेनरिक ड्रग्स की जरूरत होती है, समय समय पे ब्लड प्रेशर की मॉनिटरिंग की जरूरत होती है और बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में आपको जाने की जरूरत नहीं है। I H C I से पहले, यानी कि इंडियन हाइपरटेंशन कंट्रोल इनिशिएटिव से पहले, लोग अपना इलाज कराने के लिए बड़ी बड़ी फैसिलिटीज में जाते थे, बट अभी का जो ट्रेंड है वो ये बता रहा है कि भैया primary health centre, community health centre, मतलब बेसिकली वो हेल्थ सेंटर जो कि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से, बड़े हॉस्पिटल से नीचे आते हैं, वहां पे हम ज्यादा इफेक्टिव तरीके से ब्लड प्रेशर और हाइपरटेंशन को टैकल कर पाए। ऐसा नहीं कि आप बड़े अस्पताल में जाओगे तो वहीं ये चीज टैकल होगी। इसको टैकल करने के लिए आपको बस नॉर्मल दवाई खानी है, एक हेल्दी लाइफस्टाइल जीनी है, अच्छा खाना खाना है, समय समय पे अपना चेकअप करवाना है। जितने भी पेशेंट्स यहाँ पे आइडेंटिफाई किए गए इस I H C I initiative के अंदर, 47% ने अपना ब्लड प्रेशर कंट्रोल किया है। प्राइमरी हेल्थ सेंटर में ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने वाले लोग 48% थे, हेल्थ वेलनेस सेंटर में लगभग 55% थे, ठीक है ना। पर इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव में एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि जो लो कॉस्ट जेनरिक ड्रग्स हैं वो अवेलेबल हो यहाँ पे लोगों के पास। तो इसमें होता क्या, फाइव स्केलेबल स्ट्रेटजीज हैं ब्लड प्रेशर और हाइपरटेंशन को टैकल करने के लिए। सिंपल ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल, जहां पे एक्सपर्ट्स की मदद से चीजों को कंसल्ट किया जाता है, डिजीज प्रोग्राम मैनेजर्स आते हैं, लोगों को देखते हैं और ओवरऑल बीमारी को, प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं। इस प्रॉब्लम को डील करने के लिए जो एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स होते हैं, इनकी सप्लाई चेन को इंप्रूव करवाना ताकि देश के अलग-अलग हिस्सों में दवाइयों की कमी ना पड़े। पेशेंट सेंट्रिक अप्रोच रखना, समय समय पे उस पेशेंट का चेकअप कराना, हर तीस दिन में उसका चेकअप करना, ठीक है ना। प्राइमरी हेल्थ सेंटर और हेल्थ वेलनेस सेंटर समय समय पे you know follow up करते रहें, डॉक्यूमेंटेशन करते रहें, लोगों को बोलते रहें अगर वो चेकअप कराने के लिए नहीं आए रहे कि आइए चेकअप करवाइए। प्रॉपर डिजिटल और पेपर बेस्ड टूल का इस्तेमाल किया जाए, समय समय पे डिजिटल टूल्स की मदद से पता कर सके हम लोग कि कौन एक महीने पहले आया था, कौन अपना शेड्यूल मिस कर रहा है, कौन दवाइयां नहीं खा रहा है, इन सब चीजों को टैकल करना।
बेसिकली यहाँ पे प्रोग्राम मैनेजमेंट के लिए डाटा ड्रिवन अप्रोच को इस्तेमाल किया जा रहा है और इस डाटा ड्रिवन अप्रोच को पेपर फॉर्मेट और डिजिटल फॉर्मेट दोनों इस्तेमाल किया जा रहा है। हालाँकि डिजिटल फॉर्मेट में फोकस करना ज्यादा सही रहेगा, क्योंकि डिजिटल फॉर्मेट में ऑटोमेटिकली जो सिस्टम है वो आपको रिमाइंड करा देगा कि कौन सा ऐसा इंडिविजुअल है जो 30 दिन पहले आके चेकअप करा के गया था, अपनी दवाइयाँ वगैरह लेके गया था, लेकिन अब वो अपनी दवाइयाँ वापस लेने नहीं आया। ठीक है ना भाई? तो ये सब चीजें हैं भाई। जनरल एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स की बात की जाए तो ये कितनी महँगी है? अगर इनको बड़े स्केल पे प्रोक्योर किया जाए तो प्रति पेशेंट साल का इन ड्रग्स का खर्चा केवल दो सौ रुपया निकल के आएगा। किसका? जेनरिक ड्रग्स का। जेनरिक ड्रग्स क्या होती है? ब्रांडेड ड्रग्स नहीं होती है। जैसे मान लो किसी बड़ी कंपनी, ठीक है ना, ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल ने एक दवाई बनाई, अब वो अपने ब्रांड नेम के अंदर बेचेगा तो महँगाई महँगी बिकेगी, लेकिन उसके अंदर जो ड्रग्स बने हैं उनको बिना किसी ब्रांड के सरकार बनाएगा तो वो बनेगा जेनेरिक ड्रग, और जेनेरिक ड्रग्स काफी सस्ते होते हैं। ठीक है ना। इंडिया के अंदर प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स की बड़ी चेन है जहाँ पे डॉक्टर और नर्सेस को ट्रेन किया जा सकता है हाइपरटेंशन के लिए। आयुष्मान भारत योजना के अंदर जो हेल्थ वेलनेस सेंटर्स हैं इनको यहाँ पे इस I H C I initiative से जोड़िए जोड़ा भी गया है। समय समय पर ब्लड प्रेशर को मॉनिटर करना, ओवरऑल लोगों के रिकॉर्ड्स को डिजिटली मेंटेन करना, समय समय पे पेरूज करना कि वो दवाई खा रहे हैं नहीं खा रहे हैं, ये सब चीजें यहाँ पे बताई जा रही हैं। फिर यहाँ पे एक और इनिशिएटिव की बात हो रही है, ई संजीवनी इनिशिएटिव, एक टेलीमेडिसिन इनिशिएटिव है, टेली कंसल्टेशंस करवाती है ये। तो ये ओवरऑल हमने न्यूज को यहाँ पे पेरूज किया, जीएस पेपर टू हेल्थ में न्यूज आपको काम आएगी। अगली न्यूज है all India consumer price index number. देखिए वैसे ये वाली न्यूज पर्टिकुलरली कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। All India consumer price index का जो बेस ईयर है वो है 1986-87। यहाँ पे सौ रुपए से असेसमेंट शुरू हुआ था। अभी के लिए देखा जाए तो all India consumer price index number agriculture और रूरल लेबर के लिए क्या है, तो अप्रैल 2022 में ये 10 पॉइंट बढ़ गया है। एग्रीकल्चरल लेबर का कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है 1108 पे और रूरल लेबर का है 1119 पे। अगर आप देखो तो एग्रीकल्चर लेबर और रूरल लेबर्स के लिए जो फूड ग्रुप से की वजह से जो दाम बढ़े हैं उनके सीपीआई के, सीपीआई के दाम बढ़ना मतलब इन्फ्लेशन के, महँगाई के दाम बढ़ना। तो फूड ग्रुप की वजह से एग्रीकल्चर लेबर्स के लिए दाम बढ़े 7.32 पॉइंट्स और रूरल लेबर्स के लिए दाम बढ़े 7.13 पॉइंट्स। क्यों? क्योंकि राइस, व्हीट, आटा, ज्वार, बाजरी, रागी, वेजिटेबल्स, फ्रूट, इन सब के दाम बढ़ रहे हैं। अगर स्टेट वाइज डाटा देखा जाए तो एग्रीकल्चर लेबर्स के लिए एक से 20 पॉइंट्स का इंक्रीज हुआ है 19 स्टेट्स में, तमिलनाडु में डिक्रीज हुआ है 7 पॉइंट्स का। ठीक है, रूरल लेबर्स के लिए दो से उन्नीस पॉइंट्स का इंक्रीज हुआ है 19 स्टेट्स में, तमिलनाडु का डिक्रीज हुआ है 7 पॉइंट्स का, क्योंकि तमिलनाडु में पहले ही इंडेक्स ज्यादा था। ओके, ये पॉइंट्स क्या आपके लिए जरूरी है? देखिए बिल्कुल जरूरी नहीं है। स्पेसिफिक फिगर्स आपके लिए जानना यहाँ पे उतना जरूरी नहीं है। अगर आप देखो तो एग्जैक्ट परसेंटेज के टर्म्स में बात करें तो अप्रैल 2022 में CPI consumer price index for agriculture labour था 6.44 परसेंट और सीपीआई फॉर रूरल लेबर्स था 6.67 परसेंट। ये तो था अप्रैल 2022 में। मार्च में ये नंबर कितना था? 6.09 परसेंट एंड 6.33 परसेंट रिस्पेक्टिवली। और अप्रैल 2021 में कितना था? 2.66 परसेंट और 2.94 परसेंट।
फ़ूड इन्फ्लेशन की बात की जाए, सीपीआई फॉर एग्रीकल्चर लेबर्स और रूरल लेबर्स, तो वो कितना है? तो अप्रैल 2022 में 5.29 परसेंट और 5.35 परसेंट, मार्च 2022 में था 4.91 परसेंट, फोर पॉइंट एट परसेंट, अप्रैल 2021 में था 1.24 परसेंट, वन पॉइंट फाइव फोर परसेंट। ठीक है, डाटा बस बता दिया, हर महीने डाटा अपडेट होता है, याद करने की कोई भी जरूरत नहीं है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की बात की जाए तो भाई रिटेल बायर को जो महँगाई फील होती है उसको आप कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स बोलते हो। जैसे मेरे आपके जैसे लोग जो मार्केट से जाके सामान खरीदते हैं, किराने की दुकान से जाके सामान खरीदते हैं, हमें जो महँगाई फील होती है वो उसको कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स आप बोलते हो। पूरे देश के लिए तो सीपीआई निकलता ही है, लेकिन सीपीआई को सेगमेंट वाइज भी बांटा गया है। जैसे इंडस्ट्रियल वर्कर्स के लिए महँगाई कितनी है तो आप कैसे बांटोगे? CPI for industrial workers. Agricultural labours के लिए महँगाई कितनी तो आप कैसे बांटोगे? CPI for agriculture labours. Rural labour के लिए महँगाई कितनी तो आप कैसे बांटोगे? CPI for rural labours. इन तीनों इंडेक्स को कंपाइल कौन करता है? Labour bureau in the ministry of labour and employment. ये क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है यूपीएससी में कि कौन इन इंडेक्सेस को रिलीज करता है। सीपीआई में और भी बहुत से सब ग्रुप्स हैं, food and beverages, fuel and light, houses and clothing, bedwear, footwear वगैरह वगैरह। ठीक है भाई, जीएस पेपर थ्री इंडियन इकोनॉमी में न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज ऑस्ट्रेलिया के अंदर Labour Party मतलब जीत चुकी है। स्कॉट मॉरिसन जो कि अब तक प्रधानमंत्री थे ऑस्ट्रेलिया के, अक्सर कर मोदी जी के साथ मीटिंग वगैरह होती रहती थी, अब ये प्रधानमंत्री नहीं है। अब प्रधानमंत्री बनेंगे Anthony Albanese, Anglo Celtic community को बिलोंग करते हैं, मतलब वो ऑस्ट्रेलियन जिसके एंसेस्टर्स ब्रिटिश आइल्स मतलब इंग्लैंड और आयरलैंड वगैरह में पैदा हुए थे, अभी के लिए वो ऑस्ट्रेलिया में सेटल्ड है। और मिस्टर एल्बनीज यहाँ पे नॉन एंग्लो सेल्टिक है। समझिए नॉन एंग्लो सेल्टिक नेम का मतलब क्या है? इनका यह बोलना है कि मैं एक अकेला ऐसा इंडिविजुअल हूँ जिसका नाम नॉन एंग्लो सेल्टिक है, मतलब मेरे जो एंसेस्टर्स का ओरिजिन है वो ब्रिटिश आइल्स में नहीं है, मतलब मेरा ओरिजिन एक ऐसे इंडिविजुअल से है जो ऑस्ट्रेलिया में ही पैदा हुआ, जिसके एंसेस्टर्स ऑस्ट्रेलिया में ही पैदा हुए। मतलब इससे पहले जो ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री वगैरह रहे स्कॉट मॉरिसन और बाकी लोग, उनके रूट्स कहीं ना कहीं उन लोगों के साथ जुड़े हुए थे जो कि ब्रिटिश आइल्स में पैदा हुए थे। ब्रिटिश आइल्स मतलब आज का प्रेजेंट डे इंग्लैंड और स्कॉटलैंड और आयरलैंड, वहाँ पे जो लोग पैदा हुए थे उनके एंसेस्टर्स यहाँ पे आज तक प्राइम मिनिस्टर बने। मैं पहला ऐसा हूँ जिसके एंसेस्टर्स ब्रिटिश आइल्स मतलब इंग्लैंड में पैदा नहीं हुए थे, मैं ऑस्ट्रेलिया का ही हूँ बेसिकली। अब खैर ये तो नॉमेनक्लेचर है, आप जो लोग जिनके एंसेस्टर्स इंग्लैंड में पैदा हुए थे ऐसा थोड़ी ना कि फिर वो इंग्लैंड की यहाँ पे बांसुरी बजाएँगे, वो तो भाई देश के लिए ही काम कर रहे हैं सब लोग, है तो सब ऑस्ट्रेलियन ही। तो मिस्टर एल्बनीज ने क्या बोला कि भाई इनकी Labour Party जीत चुकी है, स्कॉट मॉरिसन की पार्टी यहाँ पे हार चुकी है। अब इनका टारगेट क्या है? टारगेट इनका यहाँ पे ये है कि भाई देखिए, हम ऑस्ट्रेलिया के लोगों को एक रोबस्ट सोशल सेफ्टी नेट देंगे, क्योंकि 2001 से लेकर इन्फ्लेशन सबसे ज्यादा है, घरों के दाम सबसे ज्यादा है। मिनिमल वेजेस को इंक्रीज करने की प्लान बना रहे हैं, फॉरेन पॉलिसी फ्रंट में कुछ चीजें करेंगे। चाइना जो सोलोमन आइलैंड्स पे अपना धाक जमा के बैठा है, तो आसपास की कंट्रीज को मिलिट्री ट्रेनिंग देना, मिलिट्री तरीके से इक्विप करना ताकि चाइना की प्रेजेंस को काउंटर किया जा सके। फिर 43% रिडक्शन करेंगे ग्रीन हाउस गैसेस में 2030 तक, 2050 तक जीरो एमिशंस करेंगे। तो ये ओवरऑल यहाँ पे टारगेट है किसके, Labour Party. इससे पहले कौन ताकत में था, लिबरल पार्टी, और इनके प्राइम मिनिस्टर थे स्कॉट मॉरिसन। इनके पास मेजोरिटी थी 151 पार्लियामेंट में 76 की, अब वो नहीं रही है। सोलोमन आइलैंड्स ऑस्ट्रेलिया की पॉलिटिक्स में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया है, पापुआ न्यू गिनी, यहाँ पे है आपका सोलोमन आइलैंड्स। अब सोलोमन आइलैंड्स में और बहुत हद तक वनाउटू में कौन इनग्रेस मार रहा है, चाइना इनग्रेस मार रहा है। अगर आप देखो ये सोलोमन आइलैंड्स वही आइलैंड है जहां पे 7000 यूएस सोल्जर्स मर गए थे वर्ल्ड वॉर टू के दौरान जापान से लड़ते हुए। चाइना ने यहाँ पे एक सिक्योरिटी पैक्ट साइन किया अप्रैल में सोलोमन आइलैंड्स के साथ। इनके मिलिट्री पर्सनल्स यहाँ पे आइलैंड में डिप्लॉय होंगे, बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्डअप किया जाएगा सोलोमन आइलैंड्स में। और चाइना ने यह भी बोला है कि एक major infrastructure construction project Vanuatu, Fiji, Papua New Guinea में भी चालू करेंगे। यहाँ पे वनाउटू दिख रहा है, यहाँ पे फिजी चल रहा है, यहाँ पे पापा न्यू गिनी दिख रहा है, यहाँ पे भी ये लोग बहुत सारे प्रोजेक्ट्स को चालू करने वाले हैं। ऐसा किसका बोलना है, चाइना का बोलना है। अब ये बात ऑब्वियस सी बात है, ऑस्ट्रेलिया जैसी कंट्रीज को कंफर्टेबल नहीं लगेगी। GS paper two international relations news में आपको ये चीज काम आएगी। तो thank you for watching friends, आज के Current Affairs में इतना ही है। I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जरूर जाइएगा। दोस्तों इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे दिया हुआ है। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए।